नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे Sovereign Right to Taxation के बारे में। रिसेंटली हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारामन जी ने राज्यसभा में यह बोला कि गवर्नमेंट के पास Sovereign Right to Taxation है, मतलब गवर्नमेंट के पास टैक्सेशन करने का पूरा अधिकार है। देखिए, कोई भी गवर्नमेंट का मेजर सोर्स ऑफ रेवेन्यू होता है टैक्सेशन। इन्हीं टैक्स मनी में से गवर्नमेंट जो है infrastructural projects, developmental projects, welfare schemes वगैरह लेके आते हैं। तो ये सब बात कब हुआ था? जब Retrospective Tax के बारे में बात हो रहा था। आप लोगों को पता होगा पार्लियामेंट ने रिसेंटली दोनों हाउसेस ने Retrospective Tax को अबोलिश करने वाला बिल जो है पास किया। अब केवल प्रेसिडेंट का सिग्नेचर बचा है उसमें, ठीक है। तो ये Retrospective Tax वाली बात सबसे ऊपर कब आया था? जब Cairn Energy Case हुआ था। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में Cairn Energy Case का बैकग्राउंड हम डिस्कस करेंगे ब्रीफली, Retrospective Tax क्या होता है वो देखेंगे, टैक्सेशन इन इंडिया का बेसिक डेफिनेशन क्या है, होता कैसा है, and sovereign right to taxation क्या है, taxation powers of union and states in India कैसा है, and separation of powers. Separation of powers मतलब सेंटर के लेवल में, स्टेट लेवल में एंड लोकल लेवल में टैक्सेशन कैसे कैसे होते हैं, किनके पास क्या क्या पावर है टैक्सेशन करने का, वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में ये सारी पॉइंट्स वेरी इंपॉर्टेंट है, तो जुड़े रहिएगा। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों, सबसे पहले Cairn Energy Case के बैकग्राउंड जान लेते हैं, जिसकी वजह से ये Retrospective Tax वाला इशू सबसे ज्यादा डिस्कस हुआ था। Retrospective Tax मतलब it is a tax imposed on a transaction और deal that was conducted in the past. Simple भाषा में मान लीजिए आज 16 अगस्त 2021 में मैंने एक बिजनेस ट्रांजैक्शन किया और इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन के ऊपर कोई टैक्स नहीं है, मतलब as per our tax laws इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन के ऊपर कोई टैक्स नहीं है। पर इस डेट के बाद आगे कभी 2022 में, 23 में, 24 में कभी भी गवर्नमेंट को यह लगा इस तरह के ट्रांजैक्शंस के ऊपर भी टैक्स लगना चाहिए, तो गवर्नमेंट क्या करते हैं, Retrospective Tax लॉस लेके आते हैं। मतलब गवर्नमेंट ये बोलेगा आपने जो 16 अगस्त 2021 में जो ट्रांजैक्शन किए थे तब कोई टैक्स नहीं था, पर अभी हमने लॉज अमेंड किया है वो भी रेट्रोस्पेक्टिवली, तो आपको 16 अगस्त 2021 वाला ट्रांजैक्शन को भी टैक्स देना पड़ेगा। This is what is called retrospective tax. समझ गए? अब हम आते हैं Cairn Energy Case के बारे में। हुआ यह था दोस्तों, 2006-7 में केन यूके करके एक बहुत बड़ा एनर्जी कंपनी है, उन्होंने अपने शेयर्स ट्रांसफर किया केन इंडिया लिमिटेड करके एक कंपनी में। बेसिकली उन्होंने केन इंडिया लिमिटेड करके एक आईपीओ खोला इंडिया में। यहां तक तो ठीक है, पर देखिए इससे पहले भी कुछ चीज बोलना है मुझे।
केन यूके करके एनर्जी कंपनी का ऑलरेडी नौ सब्सिडरी कंपनीज थे इंडिया में। इन्होंने इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन से पहले इन नौ कंपनीज के शेयर्स पूरा उठा के यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में न्यू जर्सी में एक कंपनी में ट्रांसफर किया। इसके बाद इन्होंने क्या किया, इन शेयर्स को न्यू जर्सी से केन इंडिया लिमिटेड में वापस ट्रांसफर किया। तो कुछ ना कुछ गड़बड़ लग रहा है ना दोस्तों आपको। अब देखिए इन सब ट्रांजैक्शन के ऊपर एक्चुअली कोई टैक्स नहीं लगता है, पर इनकम टैक्स अथॉरिटीज को, जो इंडिया का इनकम टैक्स अथॉरिटीज को यह पता चल गया कि इन्होंने कैपिटल गेन किया है, मतलब प्रॉफिट कमाया है इस तरह के ट्रांजैक्शन में। मतलब इन्होंने जो नौ सब्सिडरी कंपनी से शेयर्स उठा के पहले अमेरिका में भेजा, अमेरिका से फिर इंडिया में भेजा, तो इनमें इनका कुछ फायदा हुआ है और इन्होंने इस प्रॉफिट के ऊपर हमें टैक्स नहीं दे रहा है। तो इनकम टैक्स अथॉरिटीज ने क्या किया, इन्होंने बोला आपको 24,500 करोड़ रुपए टैक्स देना होगा। तो ऑब्वियसली बात है केन यूके जैसे एक कंपनी इसके अगेंस्ट अपील किया। They refuse to pay the tax which prompted cases being filed at income tax appellate tribunal. तो फाइनली ये केस चला गया इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास and further Delhi high court के पास भी। पर इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल ने जो आईटैट है, इन्होंने इनकम टैक्स अथॉरिटी के फेवर में ही जजमेंट दिया और दिल्ली हाईकोर्ट में तो अभी भी केस चल रहा है। तो ये केन एनर्जी को ये पता चल गया अगर इंडिया में हम केस लड़ेंगे तो कभी हमारी फेवर में जजमेंट नहीं आएंगे। तो इन्होंने इसके बाद में परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में चला गया था और परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन एक इंटरनेशनल जुडिशियल बॉडी है, इन्होंने केन एनर्जी के फेवर में ही जजमेंट दिया और ये बोला इंडिया को एज डैमेजेस केन एनर्जी को 8000 करोड़ देना होगा। देखिए 24,500 करोड़ मांगे थे, अब परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के हिसाब से 8,000 करोड़ रुपया उधर देना है, ऐसा उन्होंने जजमेंट दिया। अब इंडिया और केन एनर्जी के बीच में बातें चल रहा है, वो out of the court settlement के लिए बात चल रहा है। इतना तक समझ में आ गया। आप देखिए इसमें ये Retrospective Tax वाली चीज कहां आ रहा है। देखिए दोस्तों 2012 में इंडियन गवर्नमेंट ने अपने बजट में retrospectively amended the tax code giving itself the power to go after mergers and acquisition. देखिए 2006-7 की बात है, इनकम टैक्स अथॉरिटी ने केन एनर्जी के ऊपर जो टैक्स डिमांड किया था। अब 2012 में जब ये केस वगैरह चल रहा था ना, मतलब ये इनकम टैक्स अपील ट्रिब्यूनल में, दिल्ली हाईकोर्ट में वगैरह, इंडियन गवर्नमेंट ने स्मार्टली क्या किया, अपनी बजट में रेट्रोस्पेक्टिवली टैक्स कोड को अमेंड किया। मतलब इन्होंने ये अमेंड किया कि जितने भी मर्जर्स एंड एक्विजिशन हुआ है 1962 से लेके अब तक, उसमें आपको टैक्स देना ही होगा। मतलब जब 2006-7 में ही हुआ था तब कोई टैक्स डिमांड नहीं था, टैक्स देना नहीं था, पर इस तरह की जब इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस भी होते हैं या मर्जर्स एंड एक्विजिशंस होते हैं, इसमें भी आपको टैक्स देना होगा, वो भी तब कब से, 1962 से लेके अब तक। तो हो गया ना वो Retrospective Tax, मतलब 2006-7 में नहीं था, पर अब ये अमेंडेड टैक्स कोड के हिसाब से 1962 से लेके जितने भी ट्रांजैक्शन हुआ है वो आपको देना होगा। ठीक है, 2015 में Cairn Energy commenced international arbitration proceeding against the Indian government, ये मैंने आपको बता दिया। अब समझ में आ गया ना, बेसिकली ये था Cairn Energy Case का बैकग्राउंड। तो दोस्तों Retrospective Tax क्या आपको समझ में आ गया, पर अभी के लिए जो Retrospective Tax है इसको अबोलिश किया गया है। पार्लियामेंट ने ऑलरेडी लॉ पास किया है, बस प्रेसिडेंट का सिग्नेचर का बचा हुआ है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। आप देखिए Sovereign Right to Taxation का मतलब क्या होता है, जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण जी ने बोला था। हमारे देश में संविधान के हिसाब से it gives the government the right to levy taxes on individuals and organisation. संविधान के हिसाब से गवर्नमेंट के पास राइट बनता है to levy taxes on individuals and organisation, पर it makes it clear that no one has the right to levy or charge taxes except by the authority of law. आप कोई भी टैक्स इंपोज कर सकते हो, पर इसको बैकअप करने के लिए एक लॉ होनी चाहिए। बेसिकली लेजिस्लेटर के द्वारा या पार्लियामेंट के द्वारा पास किया हुआ एक लॉ होनी चाहिए टैक्स इंपोज करने से पहले। An act of sovereign power is one which cannot be prevented or annulled by any other power recognized by the constitution of the state. तो फाइनेंस मिनिस्टर ने जो सॉवरेन पावर की बात की थी ना, सॉवरेन पावर का मतलब क्या होता है दोस्तों? सॉवरेन पावर वो होता है दूसरा कोई पावर इसको प्रिवेंट नहीं कर सकता। मतलब गवर्नमेंट के पास जो पावर है उसको कोई भी और पावर जो कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा बनाया हुआ कोई भी बॉडी का, कोई भी अथॉरिटी का जो पावर है, गवर्नमेंट का जो सॉवरेन पावर है इसको प्रिवेंट नहीं कर सकता। तो ये जो टैक्सेशन वाला पावर जो है एक गवर्नमेंट का सॉवरेन राइट है, ये कह रहा है, राइट। अब दोस्तों what is taxation in India? Ministry of Statistics and Programme Implementation के हिसाब से it is a pecuniary burden laid upon individuals और property owners to support the government. Government को सपोर्ट करने के लिए इंडिविजुअल्स या प्रॉपर्टी ओनर्स के ऊपर एक पेक्यूनरी बर्डन है। पेक्यूनरी मतलब रिलेटेड टू मनी, एक मनी बर्डन है basically to support the government. तो मैंने आपको पहले ही बोला गवर्नमेंट को अगर सर्वाइव करना है तो पैसे की जरूरत है। वो पैसा कहां से आएगा? टैक्स में से आएगा। अगर आप एंशिएंट हिस्ट्री भी देखोगे तब से लेके अब तक टैक्सेस के बिना कोई भी किंगडम, कोई भी एम्पायर सर्वाइव नहीं किया है, ठीक है। And this is exacted by the legislative authority, basically demanded by the legislative authority. Legislative authority demand करते हैं। And tax is not a voluntary payment और डोनेशन, ये कोई डोनेशन नहीं है या कोई वॉलंटरी पेमेंट नहीं है। It is an enforced contribution exacted pursuant to the legislative authority. Legislative authority के द्वारा बनाया हुआ एक एनफोर्स्ड कंट्रीब्यूशन है, कंट्रीब्यूशन है पर दिस इज एनफोर्स्ड, आपको देना ही होगा। And taxes in India come under a three-tier system based on central, state and local governments, and the seven schedule of the constitution put separate heads of taxation. संविधान के सेवन शेड्यूल के बारे में आपने सुना होगा। सेवन शेड्यूल में टैक्सेस को थ्री टियर सिस्टम में सेपरेट किया है। एक सेंट्रल टैक्स है, स्टेट टैक्स है एंड लोकल गवर्नमेंट टैक्स है। बेसिकली जो पंचायत, म्युनिसिपैलिटी, कॉर्पोरेशन को भी थोड़ा बहुत पावर दिया हुआ है टैक्सेशन का।
प्रॉपर्टी टैक्स वगैरह आपने सुना होगा। And there is no separate head under concurrent list, meaning union and the states have no concurrent power of taxation as per the document. Concurrent list क्या है? देखिए आपको पता है एक यूनियन लिस्ट होता है, एक स्टेट लिस्ट होता है और एक कंकरेंट लिस्ट होता है। कंकरेंट लिस्ट में जितनी चीजें होते हैं, जितने लिस्ट आउट किया है सब्जेक्ट्स, उसके ऊपर स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट लॉ एनाक्ट कर सकता है। पर टैक्सेशन के लिए कोई कंकरेंट लिस्ट नहीं है, ऐसा कोई सब्जेक्ट नहीं है जिसमें सेंटर या स्टेट दोनों टैक्स कर सकता है। एक है centre, state and local government, यही थ्री टायर सिस्टम है, ये बोल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों और एक बात ये बताना था कि फर्स्ट जुलाई 2017 से जब से जीएसटी लागू हुआ है, मैक्सिमम स्टेट टैक्सेस जीएसटी में सबस्यूम हो गया। तो अब ये state level taxes, central level taxes, ये सब का इतना रेलेवेंस नहीं है। अब कुछ ही टैक्सेस है जो स्टेट अभी भी कलेक्ट करते हैं जो जीएसटी में सबस्यूम नहीं हुआ है, जैसे कि for example stamp duty, excise duty on alcohol और जो लॉटरी में टैक्सेस है, ये सब अभी भी स्टेट कलेक्ट करते हैं। एंड जीएसटी में क्या क्या है, तीन ही है, एक तो एसजीएसटी है जो स्टेट का, और एक सीजीएसटी है सेंट्रल जीएसटी, और एक आईजीएसटी है। आईजीएसटी मतलब क्या है, integrated goods and service tax, मतलब जब गुड्स को स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रांसफर करते हैं तब जो टैक्स लेते हैं। तो ये तीनों को क्यूमुलेटिवली जीएसटी बोलते हैं, ये सेंटर कलेक्ट करते हैं। बाद में फाइनेंस कमीशन के रिपोर्ट के हिसाब से ये central taxes are devolve to state governments, मतलब स्टेट गवर्नमेंट्स को अपना अपना डिविडेंड्स दे देते हैं, राइट। वैसे दोस्तों 2017 में जब GST all of a sudden लागू हुआ था तो स्टेट गवर्नमेंट्स ने ये बोला था हमारे लिए तो बहुत बड़ा लॉस है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट पांच साल तक, मतलब 2017 से 2022 तक इसका कॉम्पेंसेशन भी स्टेट्स को देते हैं। इसके बारे में जितने भी न्यूज आते हैं हम लोग एक्सप्लेन करते हैं वैसे डेली न्यूज में, आप लोग सुने भी होंगे। जो रेवेन्यू डेफिसिट है जो स्टेट गवर्नमेंट्स का, वो सेंटर जीएसटी कॉम्पेंसेशन करके स्टेट्स को देते हुए आ रहा है और दे भी रहा है, ठीक है। तो 2022 तक वो देगा। तो दोस्तों that's end of it, a video मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। आई होप आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। जो Sovereign Right of Taxes है उसका कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा, ये मैं उम्मीद करता हूँ। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स जो है आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.